असलाम वेकूम, हाई एवरीवन, इस आईदा, यर स्पोकन इंग्लिश ट्रेइनर. From इंग्लिश रीडियो, I am going to teach you how to speak English at home using 45 English sentences. ओडियन्स, इस रीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, डेली बेसिस पर यूज होने वाले इंग्लिश के 45 ऐसे फिकरात, जिनको आप सीखर में बासानी इंग्लिश बोल सकते हैं। ओडियन्स, हमारे साथ इसी तरह बासानी उर्दू से इंग्लिश सीखने के लिए अभी इस चैनल को जल्दे से सब्सक्राइब कर लीजे, और साथ ही बेल बल्दू को भी प्रेस कर लीजे ताकि आपको इसी तरह की जबरदस्त इंग्लिश लर्डियो लगतार मिलती रहें। चलिए करते हैं आज के लेसन का आगास। हमारे पास पहला संटेंस आ जाता है खाना अभी नहीं बना है फूड इस नौट येट रड़ी येट का लवज अब तब यूज़ करते हैं जब चीज अभी ना हुई हो जैसे खाना अभी नहीं बना है फूड इस नौट येट रड़ी मुझे मेरी जुराबे नहीं मिल रह sentence हो तो इसके English है Your wardrobe is very dirty Your wardrobe is very dirty All right audience मेरी shirt कहा है? Where is my shirt? Where is my shirt? रात का खाना तयार है Dinner is ready यानि जब खाना तयार हो जाते तो आप इस तरह का sentence English में बोल सकते हैं Dinner is ready जैसे अगर lunch तायार हो जाए तो आप कहेंगे दुपैर का खाना तायार है और इसकी English है Lunch is ready Lunch is ready कपड़े धौलो बहुत गंदे हो रहे हैं Wash the clothes Wash the clothes यहां पे clothis नहीं पढ़ना Clothes पढ़ना है All right audience खाना बन गया है जब आप पूछ रहे हों कि खाना बन गया है तो इस तरह का sentence यूज़ कर सकते हैं Is the food ready? Is the food ready? मेरा रुमाल कहा है Where is my handkerchief? Where is my handkerchief? मेरी जराबे कहा है Where are my socks? Where are my socks? आप बहुत सोसते हैं You are very lazy You are very lazy पर्दे धोने होंगे यानि पर्दे बहुत मेले हो रहे हैं ऐसे धोने होंगे तो इस तरह का sentence हो तो इसकी English है Curtains have to washed Curtains have to washed पर्दे की English है Curtains नए पर्दे लगा दो यानि पर्दे हटा दो नए पर्दे लगा दो Put the new curtains Put the new curtains Newspaper आया है यानि जब सुबह आप अकसर लोगों का ये मुश्कला होता है ये हो भी होती है कि सुबह जब उठते हैं तो सबसे पहले नियूस पेपर पढ़ते हैं तो आप पूछने के लिए ये नियूस पेपर आया है तो आप इंग्लिश में इसे पूछ सकते हैं नियूस पेपर हैस टू कम नियूस पेपर हैस टू कम नियूस लगा दो Tune into news फर्द करें कि आप किसी गरूप में बैठे हैं तो आप मैंसे कोई भी ये पूछ सकते हैं कि नियूस लगा दो Tune into news Tune into news उठो आठ बजगे हैं तो आप किसी को उठा रहे हों तो इस तरह का sentence यूस करते हैं Wake up, it's 8 o'clock Wake up, it's 8 o'clock तुम इतने आल सी क्यों हो? Why are you lazy? Why are you lazy? नाश्ता तयार है Breakfast is ready Breakfast is ready Audience आपने यहाँ पर English के word को मतलब मिला के पढ़ना है जैसे हम शुरू से Urdu सुनते आ रहे हैं और हमारा connection भी है Urdu के साथ यानि हम word को मिला कर पढ़ते हैं इस तरह से आप English भी सुना करें ताकि आपको English को मिलाने की समझ आचाएं ओल्राइट ओडियंस Breakfast is ready कपड़े इस्तरी कर लो यानि लाइट छाने वाले हैं कपड़े इस्तरी कर लो Iron the clothes Iron the clothes घर पर पोचा मार तो Mop the house Mop the house या Mop up the house Mop up the house AC ठीक कराओ यानि एसी जब खराब हो गया हो तो आप इस तरह का sentence यूज करते हैं Get to the AC fixed Get to the AC fixed अपनी अलमारी आरास्ता करो Arrange your wardrobe Arrange your wardrobe यानि नई चीजों की जगा बनाओ नई कपड़े कहां रखे हैं Where are the new clothes kept Where are the new clothes kept Delivery वाला आया है Our delivery boy has come Our delivery boy has come मुझे मेरा parts नहीं मिल रहा है I can't find my parts I can't find my parts मुझे भूक नहीं है I'm not hangry I'm not hangry तक्ये के कवर बहुत मैले हो गए हैं Hello covers are very dirty Hello covers are very dirty Bad shit are very dirty बच्चे सो रहे हैं The children are sleeping The children are sleeping मुझे कल कॉलिज जल्दी जाना है I have to go college to early tomorrow I have to go college to early tomorrow आज गाजर का हल्वा बनाओ Please make carrot pudding today Please make carrot pudding today Please make carrot pudding today Gas चालो कर दो Turn on the gas जानी जब आप दूद रख रहे होते हैं या किसी को कहा देते हैं कि गैस चाला दो चुले पर जब दूद रख रहे होते हैं तो आप कहते हैं कि गैस चालो कर दो तो इस इंग्लिश में पैसे कहते हैं Turn on the gas गैस बंद कर दो Turn off the gas Turn off the gas बालो में तील लगाया करो तुम हरे बाल कितनी रख हो रहे हैं जब इस तरह का संटेंस हो तो आप इस तरह की इंग्लिश यूस कर सकते हैं Apply oil on your hair Apply oil on your hair तुम दिन भर गेम खेलते रहते हो You keep on playing games all day long तुम्हारा और कोई काम नहीं है तुम सारा दिन game खेलते रहते हो You keep on playing games all day long मैं फोन पे बात कर रही हूं I'm talking on phone I'm talking on phone दूद वाला आज नहीं आया है The milkman has not come today The milkman has not come today TV चला दो Switch on the TV Switch on the TV जूते पालिश करो Polish the shoes Polish the shoes आज बड़ी दीर हो गई है आने में You come so late today You come so late today Lunch box ले लो Take your lunch box मैं काम करते करते ठक जाती हूं I get tired of working I get tired of working शाम हो गई है It's evening यहां पे मैंने थोड़ा फ्रंटली इंग्लिश बोली है It is go यानि इसका contraction मैंने बोला है It's यह क्या है? Contraction है It's evening शाम हो गई है पंखा बंद कर दो Switch on the fan या पंखा सला दो Switch on the fan हाटा खत्म हो गया है There is no flower There is no flower दूद घरम कर दो Heat up the milk Heat up the milk बहुत मच्छर हो गए है Too many mosquitoes are there Too many mosquitoes are there Russian लेने जाना है I have to go to the get Russian I have to go to the get Russian Audience मेरे पीछे रपीट करते जाएं ताकि आप को sentence की समझ आते जाएं जल्दी करो School बस आ गई है Hurry up the school bus is here Hurry up the school bus is here मैंने खाना लगा दिया है I have served the food I have served the food कपड़े अल्मारी में रखो Put the clothes in the अल्मारी Put the clothes in the अल्मारी Mुझे बजार जाना है I have to go to the market I have to go to the market All right audience गिला तोल या बिस्तर से हटाओ Remove wet towel from the bed Remove wet towel from the bed Home work मुकमल कर लिया तुमने You have completed your homework You have completed your homework कपड़े सुखा दो Try the clothes Try the clothes मेरा दिल नहीं कर रहा आज काम करने को I don't feel like working today I don't feel like working today बहुत देर हो गई है अब सोचाओ It's too late, sleep now It's too late, sleep now All right audience आज समोसा खाने को दिल नहीं कर रहा I don't feel like eating समोसा today I don't feel like eating समोसा today Coffee बना दोगी Will you make coffee? Will you make coffee? घर पर जाडू लगा दो Sweep the house Sweep the house Fridge से सब जी निकाल दो Bring out the vegetables from the fridge यहां पे आपने vegetables नहीं पढ़ना Vegetables पढ़ना है All right audience Bring out the vegetables from the fridge I hope मेरी यह आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए Allah आफिस झाल झाल झाल